तो वहीं त्योहारों के सीजन को देखते हुए केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय की तरफ से नई कोविड गाइडलाइन जारी की गई है। केंद्रीय स्वास्थ्य सचिव राजेश भूषण ने गुरुवार को कहा कि भारत में अभी भी कोरोना वायरस की दूसरी लहर का खतरा पूरी तरीके से खत्म नहीं हुआ है। कुछ राज्यों में अभी संक्रमण में तेजी देखी जा रही है। उन्होंने कहा कि जिन राज्यों में पाबंदी में ढील दी जा रही है वहां भी संक्रमण को लेकर चेतावनी दी गई है। अगले दो महीने त्योहारों का माहौल रहेगा, ऐसे में केंद्र की तरफ से कोरोना को लेकर सतर्कता बरतने की सलाह दी गई है और कुछ नए नियम जारी किए गए हैं। स्वास्थ्य सचिव ने कहा कि केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय की तरफ से राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों को एक नई एसओपी जारी की गई है। तो स्वास्थ्य सचिव के मुताबिक ऐसे क्षेत्र जहां कोरोना संक्रमण दर पांच फीसदी से अधिक है वहां सामूहिक समारोह से बचना होगा। जिन क्षेत्रों में संक्रमण दर पांच प्रतिशत से कम होगी वहां कार्यक्रम के आयोजन से पहले अग्रिम अनुमति लेना जरूरी होगा। तो स्वास्थ्य मंत्रालय की तरफ से त्योहारों के सीजन को देखते हुए नई कोविड गाइडलाइन जारी की गई है। सभी केंद्र शासित प्रदेशों और राज्यों को स्वास्थ्य मंत्रालय की तरफ से नई एसओपी जारी की गई है। साफ तौर पर कहा गया है कि ऐसे क्षेत्र जहां पर कोरोना संक्रमण की दर पाँच प्रतिशत से पाँच फीसदी से भी अधिक है वहां सामूहिक समारोहों से बचना होगा और जिन क्षेत्रों में ये पाँच प्रतिशत से कम है वहां कार्यक्रम को लेकर पहले प्रशासन की अनुमति लेना जरूरी होगा, उसके बाद भी आप कोई भी कार्यक्रम आयोजित कर सकते हैं। तो केंद्रीय स्वास्थ्य सचिव राजेश भूषण ने गुरुवार को ये जानकारी दी है और ये भी कहा है कि भारत में अभी भी कोरोना वायरस की दूसरी लहर का खतरा पूरी तरीके से खत्म नहीं हुआ है, इसलिए सामूहिक आयोजन के लिए पहले से इजाजत लेनी पड़ेगी। कई राज्यों में अभी भी संक्रमण में तेजी देखी जा रही है और उन्होंने कहा कि जिन राज्यों में पाबंदियों में ढील दी जा रही है वहां भी संक्रमण को लेकर चेतावनी दी गई है, क्योंकि अगले दो महीने त्योहारों का माहौल रहने वाला है। ऐसे में केंद्र सरकार की तरफ से, केंद्र सरकार के स्वास्थ्य मंत्रालय की तरफ से कोरोना को लेकर अब सतर्कता बरतने की सलाह दी गई है। कुछ नए नियम जारी किए गए हैं और इन नियमों को लेकर एक नई एसओपी जारी की गई है जो अब राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों को भेज दी गई है।